जैसे मैंने पेपर देखा, देखो हर साल ऐसा ही होता है, चाहे आप किसी भी ईयर का पेपर देखो हमेशा टफ ही लगता है, लेकिन एक्चुअली में ये पेपर सच में थोड़ा टफ था, नो डाउट, लेकिन इससे हमें बहुत चीज़ें सीखनी है और ये वीडियो आप पूरा ध्यान से देखना, बहुत आपको अच्छा खासा इंसाइट मिलेगा। और कल का आपने मेरा जो बोला था आपको पेपर लगाना, उसका पर्पज़ बस यही था कि अगर आप पेपर खुद से एक बार देखेंगे तो बहुत सारी चीज़ें हैं जो आप खुद से समझेंगे, जानेंगे, एंड उसको जब खुद से हम कोई चीज़ करते हैं हम उसे ज़्यादा समझते हैं। मैं अगर यहाँ पे आप मैं सीधे ये स्टार्ट करता अबाउट द पेपर, मैं आपको कुछ पॉइंट्स बताऊंगा। Paper solving will be a different thing, लेकिन उस पेपर से क्या टेक अवे है, क्या हमने सीखा है, ताकि क्योंकि अगला नंबर आप लोगों का ही है, तो ये जो अगला पेपर आप दोगे तो उसको देने से पहले ये वाला पेपर समझना बहुत ज़रूरी है, क्या ट्रेंड था और जो लास्ट ईयर जो पेपर हुआ था उससे उसके कंपैरिजन में ये पेपर कैसा था, क्योंकि लास्ट ईयर जैसा था उसी को बेसिस बेस बना के इस साल का पेपर दिया गया था, ठीक है ना। एंड जो इस साल का पेपर था उसको बेस बना के अगले साल का पेपर दिया जाएगा, लेकिन बहुत सारी चीज़ें जो हमें ध्यान में रखना है, तो एक बार स्टार्ट करते हैं, फिर देखते हैं क्या चीज़ें निकल के आती है, ठीक है ना। तो यस, UPSC 2022 Prelims का एनालिसिस। सबसे पहले तो टोटल क्वेश्चंस 100, GS1 की बात हो रही है क्योंकि CSAT का डाउन द लाइन सेम ही होता है, पैसेज सेम ही है ऑलमोस्ट। अगर हम क्वांट की बात करते हैं थोड़े से टफ क्वेश्चंस होते हैं नो डाउट, लेकिन एट द एंड 10-15 आसान क्वेश्चन भी होते हैं, तो सी सेट ऑलमोस्ट उसी लाइन पे चलता है। आ, कुछ कुछ टॉपिक्स लास्ट टाइम जो टफ होंगे इस टाइम आसान हो जाएंगे, कुछ टॉपिक्स जो लास्ट टाइम आसान होंगे टफ हो जाएंगे, एट द एंड रीजनिंग वैसा ही रहेगा। तो CSAT is nothing to worry about much, ठीक है ना। लेकिन असली खेल यहाँ पे अटक के आता है, ठीक है ना। सी सेट में आप 10-15 दिन अच्छे से मेहनत करोगे, क्वालिफाई क्वालिफाई करना है बेसिकली, आप इजीली क्वालिफाई कर दोगे, but this is not the exam जहाँ पे सिर्फ 10-15 दिन पढ़ना है। देखो इजी क्वेश्चन से 25, देखो अभी समझाता हूँ उसको थोड़ा डिटेल में। इजी क्वेश्चन आए थे 25 क्वेश्चन आए थे, मॉडरेट थे 40 क्वेश्चन और टफ थे 35 क्वेश्चन। अब यहाँ पे इजी का मतलब क्या है, देखो ये चीज़ आपको समझना है, कई बार बहुत बच्चे इसको गलत इंटरप्रेट करते हैं कि इजी क्या होता है। इजी का मतलब ये नहीं होता है कि बिना पढ़े कोई भी नॉन सीरियस एस्पिरेंट गया और दे के आ गया और जी 25 सही हो गए, ऐसा नहीं होता है, ठीक है ना। इट्स नॉट दैट ईजी कि आराम से गए और 50 नंबर ला गए जी, वाह क्या बात है, और कट ऑफ जा रही है 87, क्या बात है, बिना पढ़े हम 50 लाख, और जो सालों साल पढ़ रहा है वो कट ऑफ नहीं क्लियर कर पा रहा, ऐसा नहीं होता है, ठीक है ना। ईजी का मतलब ये होता है, ठीक है, ईजी का मतलब होता है कि अगर किसी एस्पिरेंट ने थ्रू आउट द ईयर थोड़ी बहुत भी पढ़ाई करी होगी, थोड़ा NCERT पढ़ ली है, थोड़ा न्यूज़पेपर पढ़ लिया है और थोड़ा कहीं ना कहीं टच में था पढ़ाई के कि चलो एक साल तैयारी करी, लेकिन उतनी अच्छे से तो नहीं करी है, लेकिन कहीं ना कहीं अपने कंसेप्ट्स को अच्छे से क्लियर किया, जो जो सब पढ़ते हैं वो भी हमने पढ़ा है, जैसे NCERTs पढ़ ली हैं, कुछ स्टैंडर्ड बुक्स हैं वो पढ़ ली हैं, न्यूज़पेपर और मंथली मैगजीन पढ़ ली है, तो ठीक है, तो वो होता है ईजी स्टाइल। तो ऐसे में क्या होता है कि ऐसे एस्पिरेंट्स 25, उनके लिए 25 क्वेश्चन आसान होते हैं, अगर किसी ने थोड़ा बहुत भी तैयारी करी तो 25 क्वेश्चन आपके आ जाएंगे, ठीक है ना। तो 25 बोले तो आपके 50 नंबर, ठीक है जी, यानी कि कोई एक ज़्यादातर सेवेंटी फाइव परसेंट कैटेगरी यहाँ पे आ जाती है, पचास के करीब स्कोर कर लेते हैं, अच्छे खासे बच्चे कर लेते हैं स्कोर, ठीक है ना। तो ये होता है इजी क्वेश्चन की, यानी कि कितने आप शॉर्ट शॉर्ट क्लियर कट कर दोगे आंसर। इजी में ऐसा भी था कि आ, कुछ ऐसे ऑप्शंस हैं जो एक ऑप्शन को आपने क्लियर, आई थिंक चार पांच क्वेश्चन ऐसे थे जो मैंने देखे कि एक ऑप्शन को आपने एलिमिनेट किया और सीधे आपका आंसर आ गया, ऐसे थे। वो जो आरबीआई वाला था, वो बैंक बोर्ड ब्यूरो वाला हमने डिस्कस किया था, वो तो वो वाला भी था उसमें एक ईजी क्वेश्चन में। और ये आपने जो बार बार पढ़ा तो ईजी में वो आता है। तो ऐसे क्वेश्चन थे 25 इजी, यानी कि आप लोग अभी से ठीक ठाक भी तैयारी करोगे तो I am sure कि अगले साल भी आपको 25-30 क्वेश्चन मिलेंगे, तो आप में से ज़्यादातर बच्चे 50-60 के करीब ला देंगे। लेकिन अब आता है दूसरा कैटेगरी के, वो होता है मॉडरेट। मॉडरेट क्वेश्चन वो होते हैं जहां पर कि अब आपने जो थोड़ा सा और अच्छे से पढ़ाई करी है, अब यहाँ पे डिपेंड करता है, अब यहाँ पर डिपेंड करता है कि आपने मॉक्स कितने लगाए हैं, ठीक है ना, थ्रू आउट द ईयर आपने मॉक्स कितने लगाए हैं, पीवाईक्यू को कितने अच्छे से आपने पढ़ा है, साथ में रिवीजन कितने अच्छे से किया है। अब यहाँ पर ये फैक्टर आ जाता है, ठीक है ना। यहाँ पे जो हल्के फुल्की तड़ाई चल रही थी, यहाँ पर ऐसा नहीं है। यहाँ पे जो मॉडरेट क्वेश्चन होते हैं, अब आपकी कितनी स्किल डेवलप हो रखी है, आपकी लॉजिकल जो थिंकिंग है, एनालिटिकल स्किल्स है, वो कैसे डेवलप हो रखी है, एलिमिनेशन मेथड आप लगाना जानते हो, आ, कितना नॉलेज आपने गेन किया है, उसके बेसिस पे आप कैसे चीज़ों को सॉल्व करते हो। तो अब बात यहाँ पर फंसती है। मॉडरेट की मैं बात करता हूँ, फोर्टी क्वेश्चन ऐसे होते हैं जहाँ पे कि ज़्यादातर आप फिफ्टी फिफ्टी में फंस सकते हो, और थोड़ा वहाँ पे अगर अच्छे से आपने कर दिया तो एक प्रोबेबिलिटी होती है कि 40 क्वेश्चंस अगर आप करते हो तो जाहिर सी बात है 40 क्वेश्चंस में क्या होगा, 50-50, ज़्यादातर आप 50-50 पे फंसोगे, क्योंकि यहाँ पे तो शॉर्ट शॉर्ट आपका आंसर आ जाएगा। लेकिन यहाँ पे 50-50 पे फंसोगे आप तो होगा क्या, 20 सही हो जाएंगे और 20 गलत हो जाएंगे। अब ऐसे में क्या होगा, जो आपके सही हो गए उसमें आपको मिल गए 40 मार्क्स, ठीक है, और जो आपके गलत हो गए तो आपको पता है 0.67 एक क्वेश्चन का गलत होता है तो 10 क्वेश्चन का हो जाएगा 6.7, 20 का हो जाएगा राउंड ऑफ करके 13 नंबर, ठीक है जी। 13 कट कर दो, कितना हो गया 7 और 2, यानी कि जो बच्चा थोड़ा बहुत अच्छी मेहनत करता है तो वो और सत्तर सत्ताईस नंबर खींच लेगा, जो कंसिस्टेंट है। ये पहली कैटेगरी है, पढ़ रहे हैं नहीं पढ़ रहे हैं, लेकिन थोड़ा बहुत पढ़ लिया थ्रू आउट द ईयर तो उनके 50 आ जाएंगे। लेकिन अब दूसरी कैटेगरी के बच्चे होंगे, ठीक है, जो कि ये होते हैं पहली पहली कैटेगरी के, ये होते हैं दूसरी कैटेगरी के, और ये होंगे तीसरी कैटेगरी के, बताऊंगा, और ये होते हैं जो एग्जाम निकालते हैं, ठीक है ना। अब वो आपको, आप पे डिपेंड करता है आप किस कैटेगरी पे फॉल करते हो। ज़्यादातर ऑडियंस यहाँ पर होती है, ज़्यादातर सिक्सटी परसेंट के करीब, यहाँ पर बीस पच्चीस परसेंट ऑडियंस होती है, ठीक है ना। और सत्ताईस नंबर आ गए आपके, अब आपका टोटल कितना हुआ फाइव सिक्स सेवन, ठीक है ना। तो यानी कि ज़्यादातर फिर बच्चे, यानी कि पूरा अगर हम परसेंटेज देखें 80-90 परसेंट बच्चे 77, यानी कि जिन्होंने ये जो मॉडरेट भी क्वेश्चन सॉल्व कर लेते हैं थ्रू आउट द ईयर है, आपने अपने बेसिक्स को अच्छे करके बहुत प्रैक्टिस करी है, बहुत नॉलेज गेन किया है and you are consistent and बहुत अच्छी खासी आपकी मेहनत रही है, तो फिर ज़्यादातर बच्चे 77 पे आ जाते हैं। फिर यहाँ पर बचता है वो बच्चे जो एग्जाम निकालते हैं, और वहाँ पे, यहाँ पे ज़्यादा नहीं है। आपको पता है कि अभी कट ऑफ कितनी गई थी, अभी जो इस साल की जो कट ऑफ थी वो 87 थी, ठीक है ना, 0.5। लास्ट ईयर की 92.5 थी, यानी कि और कितना नंबर चाहिए, 87, यानी कि कम से कम 15 नंबर और चाहिए, मोटा मोटा 15 नंबर चाहिए, यानी कि 7 क्वेश्चन और सही चाहिए बस। वो ये जो टफ क्वेश्चन आते हैं ना, जो बच्चे इन टफ क्वेश्चन में से ज़्यादा नहीं, ज़्यादा नहीं, 7 से 10 क्वेश्चन अगर जो खींच लेता है ना, तो वो जाहिर सी बात है 95 से 100 या फिर प्लस वो इस कैटेगरी में फॉल करते हैं और उन बच्चों का प्रीलिम्स निकलता है। कहने का मतलब ये है, ये तो पहली चरण है, जो नहीं पढ़ेगा, ठीक ठाक पढ़ेगा, थोड़ी बहुत मेहनत करेगा, वो यहीं तक फंसा रहेगा। आपको और दिन रात मेहनत करनी है, प्रैक्टिस करनी है। पी वाई क्यू मैं करा रहा हूँ, बोलता हूँ घर जाके करो, करनी चाहिए। और अभी बताऊंगा कि हमने जो पॉलिटी का डिस्कशन किया था, सारे टॉपिक्स हमने छू रखे थे, ऐसा कोई टॉपिक नहीं था जो इस बार प्रीलिम्स के पेपर में आया था जो टॉपिक हमने नहीं छू रखा था। मैंने पहले ही कहा था कि जो टॉपिक्स यूपीएससी में आते हैं क्वेश्चन कभी रिपीट नहीं होगा, बट जो टॉपिक्स हैं वो बहुत इंपॉर्टेंट होते हैं, उन्हीं टॉपिक्स में से यूपीएससी बार बार क्वेश्चन पूछेगा और उन टॉपिक को आपको बहुत डिटेल में पढ़ना है। मैंने कहा था एग्जैक्टली आए थे इस बार, अभी जब पॉलिटी हम डिस्कस करेंगे तब थोड़ा सा देखेंगे। तो यहाँ पे जो इस कैटेगरी पे फॉल करेगा ना वो एग्जाम निकालेगा। वो इस कैटेगरी पे कैसे फॉल करेगा, यहां तक पहुंचने के लिए ना आपको you have to be consistent, that is it. Consistent रहना होगा। You have to do your test regularly, mocks regular लगाने। जो मैं टेस्ट देता हूँ वीकली बेस पे क्यों दे रहा हूँ, ताकि आप कंसिस्टेंट रह सको। बहुत बच्चों के पांच पांच टेस्ट नहीं हो रखे हैं पूरे, फायदा क्या हो फिर टेस्ट देके। अभी तक हमने uh, मैंने कम से कम मिनिमम मैंने पांच टेस्ट दे दिए हैं, पाँच पाँच से छः टेस्ट दिए हैं। बीस पच्चीस परसेंट बच्चे हैं जिन्होंने ये पांच के पांच टेस्ट लगाए, वो भी वीकली बेसिस पे। अभी बहुत बच्चे हैं जो एक दो महीने बाद पांच के पांच साथ में लगाएंगे। What's the point of that? क्या फ़ायदा हुआ फिर जो ये रेगुलरिटी मेंटेन करने का जो मेरा पूरा एक इनिशिएटिव था। अगर आप रेगुलर ही नहीं चीज़ों कर रहे हो तो how will you reach here? यहाँ पे आने में लाले पड़ जाएंगे, मैं सच बता रहा हूँ। तो अभी भी थोड़ा सा क्लास नहीं ले पा रहे हो कोई दिक्कत नहीं है, कॉन्टैक्ट नहीं करना चाह रहे हो कोई दिक्कत नहीं है, एटलीस्ट अपने एंड पे तो चीज़ों को करो। जो चीज़ बेसिक है, जो करनी करनी है वो तो करिए कम से कम आप, ठीक है ना। ये आपके सामने पूरा रियलिटी है। आई कैन गारंटीडली से कि आप में से हर कोई बच्चा इसको क्रॉस तो कर लेगा, आप में से हो सकता है फिफ्टी परसेंट बच्चे इसको क्रॉस कर ले लें, लेकिन अभी आप में से जो कंसिस्टेंट रहेगा, जो रेगुलरली मॉक्स लगा रहा है, रेगुलर रिवाइज कर रहा है, वही बच्चा यहाँ तक पहुंचेगा और उसी बच्चे का प्रीलिम्स भी निकलेगा और एग्जाम भी निकलेगा। तो मैं पहले ही बोल रहा हूँ इस चीज़ को, do not take this thing lightly. तो ये था इस बार का टोटल क्वेश्चंस। अब थोड़ा बात करते हैं सब्जेक्ट वाइज ब्रेकअप, ठीक है ना। आई थिंक दूसरा पेन यूज़ करता हूँ मैं।
ग्रीन वुड बी बेटर, ठीक है। देखो पॉलिटी के इस बार अगर हम बात करते हैं पॉलिटी का, तो देखो पॉलिटी का आसान क्वेश्चन थे, सच बता रहा हूँ आसान क्वेश्चन थे, ज़्यादा टफ नहीं थे, क्योंकि ज़्यादा क्वेश्चन ऐसे थे, आधे क्वेश्चन तो ऐसे थे जो काफ़ी आसान थे, जो सीधे सॉल्व हो रहे थे, आधा क्वेश्चन थे जो फिफ्टी फिफ्टी पे पहुंच रहे थे, तो इट वॉज नॉट कि बहुत टफ था। अगेन मैंने जैसे कहा था पार्लियामेंट, फिर वो जो नो कॉन्फिडेंस वाले पे एक क्वेश्चन आया था, उसके बाद एंटी डिफेक्शन पे आया था, वो 15% जो कैबिनेट में वो जो आपकी मिनिस्टर्स होते हैं उनकी जो स्ट्रेंथ है उस पर क्वेश्चन आया था। उसके बाद ऑब्वियसली जो आपका रेटिफिकेशन है, बिल का रेटिफिकेशन, उस पर क्वेश्चन आया था। तो mostly same down the line वही चीज़ें बार बार आती हैं। तो मैंने क्या कहा है, पी वाई को अच्छे से कर लो, पी वाई क्यू को अच्छे से कर लो, दिक्कत नहीं आएगी आपको। और पॉलिटी के क्वेश्चन ईजी थे, टू बी फ्रैंक ईजी थे, इसमें ज़्यादा दिक्कत नहीं थी, ठीक है ना, these were quite easy. Economy की बात करते हैं, मैंने हमेशा आपको पहले भी कहा था इकोनॉमी एक ऐसा सब्जेक्ट है, डायरेक्ट क्वेश्चन कभी नहीं आएंगे, वो कभी नहीं पूछेंगे जीडीपी क्या होता है, जीएनपी कभी नहीं पूछेंगे ऐसे बच्चों वाले सवाल। आपको एक कंसेप्ट पता होनी चाहिए और उन्हीं कंसेप्ट के एप्लीकेशन पे वो क्वेश्चन पूछेंगे, ठीक है ना। और इस बार क्वेश्चन तो ऐसे भी थे कि आ, कुछ चीज़ें स्टैटिक की थी प्लस डायनेमिक, एक आध पॉइंट उन्होंने स्टैटिक का डाल दिया, एक आध डायनेमिक का दिया। अगर आपको स्टैटिक भी पता है और करंट अफेयर भी पता है तो इकोनॉमी के आप कर पाते हो, तो थोड़ा सा मॉडरेट साइड में इकोनॉमी था, लेकिन उतना भी टफ नहीं था कि अगर किसी के कंसेप्ट क्लियर तो नहीं होगा। बट येस, कुछ क्वेश्चन टफ थे, कुछ ठीक थे, आसान थे, लेकिन ज़्यादातर मॉडरेट थे इसके। हिस्ट्री टफेस्ट, इस बार का हिस्ट्री बहुत टफ आया था, तो ऐसे टेंशन वाली बात नहीं है कि यार क्या पूछ लिया। और खास बात क्या है, हिस्ट्री में क्या होता है, एंशिएंट होता है, मेडिवल होता है और मॉडर्न होता है, ठीक है ना। मॉडर्न से एक दो क्वेश्चन, ज़्यादा नहीं है, मॉडर्न से एक दो क्वेश्चन आए थे 1919 वाला और वो Cripps mission, that's it. Ancient medieval से पूछ लिए सेवेंटी एट्टी परसेंट क्वेश्चन। मैं क्या बोलता हूँ हमेशा, बहुत से बोलते हैं कि यार एंशिएंट मेडिवल से क्वेश्चन ही नहीं आते, छोड़ दो। मैं क्या बोलता हूँ भाई, अगर लक के भरोसे जाना आपने तब तो जो मर्जी छोड़ दो, लक होगा तो फिर अगर ऐसे ही आपका है कि मैं लक के भरोसे जाना चाहता हूँ तो ठीक है, लेकिन यूपीएससी इज अनप्रिडिक्टेबल। यूपीएससी कब कौन सी चीज़ पूछ ले, यू नेवर नो. उस दिन अगर, उस वक्त अगर आपका सारी चीज़ें सही बैठी हैं तो वो आपकी किस्मत, लेकिन हर किसी की थोड़ी होती किस्मत। दस हज़ार में एक आध की हो गई तो हो गई। लाखों बच्चे हैं, अलग अलग तिकड़मबाजी हिसाब से पढ़ते हैं, कुछ इकोनॉमी छोड़ के चल जाते हैं, कुछ मॉडर्न छोड़ के जाते हैं, कुछ सारा ही पढ़ते हैं, कुछ सब में थोड़ा थोड़ा पढ़ते हैं, सबका पढ़ने का तरीका अलग होता है। तो द थिंग इज, इस बार क्वेश्चन आए थे एंशिएंट और मेडिवल से, और वो भी बहुत डीप में आ रखे थे। एंशिएंट मेडिवल से वही दस बारह तेरह क्वेश्चन थे, उसमें से करने लायक तीन चार थे बस, बाकी किसी को नहीं आता था। तो हिस्ट्री था टफ। ऐसे ही होता है। पिछले साल आपका इकोनॉमी थोड़ा टफ था, ठीक है, इस बार हिस्ट्री काफ़ी टफ है, इस बार थोड़ा सा ज्योग्राफी भी थोड़ा सा टफ था, और उसके बाद एनवायरनमेंट थोड़ा स्टैटिक था। तो काइंड ऑफ ऑब्वियसली मॉडरेट से टफ इस बार पेपर था। इजी क्वेश्चन तो आपके पॉलिटी में थे थोड़े से, एंड थोड़े से बाकी हर एक सब्जेक्ट से दो दो चार चार पॉइंट। मैं एक और चीज़ मेंशन करना भूल गया था, हाँ वो मैंने मेंशन कर दिया था। अच्छा नहीं, वो बाद में मेंशन करूँगा, सॉरी। ये जो 25 क्वेश्चन है ये मैंने बताए हैं कौन कौन से हैं, तो ये चीज़ थी। तो कहने का मतलब है कि एंशिएंट मत छोड़ो और आप अपना मेडिवल मत छोड़ो। और अगेन मैं एक और चीज़ आपको बोलता हूँ, मैंने लेक्चर में बहुत बार बोला था कि विजयनगर एम्पायर से क्वेश्चन आता है। इस बार वो जो कॉइन वाला मैसेज आ रखा था वो विजयनगर एम्पायर से आ रखा था। जैनिज्म बुद्धिज्म पढ़ के जाओ क्वेश्चन आता है। इस बार जैन टैक्स से क्वेश्चन आ रखा था। अब जाहिर सी बात है डीप में क्वेश्चन पूछेंगे ना, आपको ये तो पता है ना कि जैन से क्वेश्चन आएगा, तो डीप में पढ़ो आप उसको। उसके बाद मैंने ये भी कहा था कि अशोका से क्वेश्चन आता है, अशोका से आता है, मुगल से आया था, अकबर रिजीम, मैंने कहा था मुगल इंपॉर्टेंट होता है, वो भी अकबर रिजीम, अकबर के रिजीम से क्वेश्चन आया था। उसके बाद अशोकन, अशोका इंस्क्रिप्शंस, वहां से क्वेश्चन आया था। तो कॉमन है, इट इज़, मैं ये नहीं कहता कि it is very much predictable, लेकिन जो हमको पता है भाई कुछ टॉपिक्स एटलीस्ट उनको तो पढ़ लें। कट ऑफ ही कितनी जा रही है आज की डेट में, 87 के करीब कट ऑफ चले गई है। 45 मार्क्स आपको करने हैं, मतलब 45 क्वेश्चन आपके सही होने चाहिए। आसान क्वेश्चन 30 तो आते ही है ना, बाकी 15 क्वेश्चन की तो मेहनत है। जब आप एक डेढ़ महीने में अच्छे खासा, बहुत बच्चों के मेरे को मार्क्स आए तो अच्छे खासे उनके 30 से 50 मार्क्स आ रहे थे, तो एक दो महीने में आप 50 नंबर ला सकते हो। साल भर दिन रात एक करोगे तो क्या आप फिल्म नहीं क्लियर कर सकते? कर सकते हो, बट कंसिस्टेंट रहोगे तो, वरना बहुत मुश्किल है, ठीक है ना। तो ये चीज़ है, कोई भी टॉपिक हमें नहीं छोड़ना है। पेपर के बारे में मैं अभी डिस्कस करूंगा कि पेपर मैं कब सॉल्व करूंगा, कैसे करूंगा, बट अभी इस चीज़ पे देखिए ज्योग्राफी में स्पाइक हुआ है। अगेन मैंने ये बात भी बोली थी कि पिछले 3-4 साल ज्योग्राफी के क्वेश्चन कम आ रहे हैं, 8 आ रहे हैं, 10 आ रहे हैं, एटलस मैप से एक क्वेश्चन हर आ रहा है। And the most important thing मैं आपको बताता हूँ, अभी एक क्वेश्चन था अफगानिस्तान वाला ना, कि Afghanistan is surrounded by which countries. मैंने बोला था कि भैया यूपीएससी कुछ भी पूछ सकता है, स्पेशली जो न्यूज़ यानी कि जो प्लेसेस करंट में रहती हैं यूपीएससी उन्हीं में से क्वेश्चन पूछेगा। मैंने एक सेशन में ये, इस वाले सेशन यूट्यूब में मैंने एक बार कहीं ना कहीं कहा था कि जो अभी यूपीएससी ये भी पूछ सकता है कि भाई अफगानिस्तान किन किन कंट्री से सराउंडेड है, और वो क्वेश्चन आ रखा था। मतलब ये यूपीएससी अनप्रिडिक्टेबल ज़रूर है, लेकिन कहीं ना कहीं अगर हम अवेयर हैं, हमने अगर एग्जाम को समझ लिया है, it is not that tough. बाकी वो, बाकी देखो यार ऐसा होता है ना, यूपीएससी का एग्जाम है टफ तो हो गई, ऐसा तो आप एक्सपेक्ट नहीं कर सकते कि आ, मैं सब पढ़ लूँगा तो मेरा आसान होगा। यूपीएससी का एग्जाम है यार, लाखों बच्चे दे रहे हैं, टफ तो हो गई, लेकिन कहीं ना कहीं आप थोड़ा कोशिश करोगे तो कहीं ना कहीं इट विल बी, मतलब उस लेवल तक तो आप एटलीस्ट कर दोगे कि आपका प्रीलिम्स निकल जाए, और उसके बाद मेंस में आप अच्छा ही करोगे। Mains as compare to prelims आसान होता है, क्योंकि मेंस में आपको टॉपिक के बारे में पता है, आपको लिखना है। यहाँ पर मशीन चेक करती है, आपके हाथ में कुछ नहीं है, समझ रहे हो। तो ये चीज़ है। एटलस का एक क्वेश्चन आया था, एंड उसके बाद हिमालय रीजन अगेन, जैसे जो फिजिकल फीचर्स होते हैं, हिमालय रीजन हो गया, तो वहाँ से एक क्वेश्चन आया था। एंड उसके बाद ऑब्वियसली अदर अदर जो थोड़े से दो चार NCERT क्वेश्चन भी आ रखे थे, तो थोड़ा सा ये भी कह सकते हैं कि थोड़ा मेरे को तो टफर साइड में लगा था।
इकोनॉमी मेरे को मॉडरेट लगा था, दैट्स फाइन। उसके बाद पॉलिटी तो आसान लगा था, नो डाउट। एंड उसके बाद थोड़ा सा मिसलेनियस में जैसे आई आर इंटरनेशनल रिलेशन से क्वेश्चन आ गए थे, पिछले साल नहीं आए थे, इस साल आ गए। और थोड़ा आर्ट एंड कल्चर से भी एक दो क्वेश्चन एंड थोड़ा ऑर्गेनाइजेशन से भी क्वेश्चन आए थे, मोस्टली कि जैसे कि तभी है कि जो ऑर्गेनाइजेशन मोस्टली न्यूज़ में रहते हैं वो पढ़नी चाहिए, जैसे एशियन इंफ्रास्ट्रक्चर बैंक हो गया, शंघाई के बारे में बहुत बार आता है, तो ये पूछा था कि इंडियन का पार्ट है कि नहीं है, वो सारी चीज़ें, ठीक है ना। तो आई होप आपने पेपर डिटेल में देखा होगा। तो ये है बेसिकली क्रक्स। एनवायरनमेंट की बात करते हैं, एनवायरनमेंट मोस्टली करंट अफेयर ही होता है। और ये तो देखो सबको पता है कि I F Os भी ये पेपर देते हैं, इंडियन फॉरेस्ट सर्विस वाले, तो करंट अफेयर के हमेशा पंद्रह से ज़्यादा या पंद्रह के करीब तो रहेंगे ही रहेंगे। तो ये पोर्शन तो अच्छे से करना है। मोस्टली ये करंट अफेयर है, तो इसमें ऐसा ज़्यादा टेंशन नहीं लेना है। स्टैटिक तो आपने जो इसके बेसिक कंसेप्ट होते हैं तो वो जब आगे हम चीज़ें प्रोवाइड कराएंगे तो दैट वुड बी सफिशिएंट। बाकी करंट अफेयर्स के लिए जो चीज़ हम अभी फॉलो करेंगे या कर रहे हैं तो सफिशिएंट है, ज़्यादा भी हद से ज़्यादा नहीं पढ़ना है। करंट अफेयर का कितना है वो भी मैं बताता हूँ। देखो ये तो मैंने as a subject wise breakup किया, यानी करंट अफेयर भी इसमें इंक्लूडेड है। थोड़ा सा आगे बढ़ते हैं, करंट अफेयर कितने आए थे देखिए, सिंपल सी बात है, करंट अफेयर के क्वेश्चन इस बार लगभग देखो होता क्या है कि कुछ क्वेश्चंस एक साल जो पिछले करंट अफेयर में आए आए, लेकिन कुछ साल दो तीन साल पुराने होते हैं तो वो कंटेम्प्रेरी इश्यूज में आ जाते हैं। अगर वो दो तीन साल पहले की हम बात करें तो वो करंट अफेयर में आएंगे, लेकिन अभी जो आप लोग हो तो आपके लिए शायद वो स्टैटिक हो सकता है। तो काइंड ऑफ करंट अफेयर देखो फिक्स रेंज तो नहीं होता है, सबके लिए अपना अपना होता है। मेरे हिसाब से ट्वेंटी फाइव से थर्टी क्वेश्चन थे करंट अफेयर से, ठीक है ना। फिर भी डरने वाली बात नहीं है कि आप सोचो कि अरे यार करंट अफेयर तो बहुत ज़्यादा आ गया, कुछ नहीं ज़्यादा है, ठीक है। ट्वेंटी फाइव से थर्टी है, आ, कम से कम आठ दस तो आपको अगर जो डेली न्यूज़पेपर पढ़ रहा है आठ दस आपको बड़े प्यार से मिल जाएंगे। जैसे वो I am F वाला आ रखा था, क्रेडिट फैसिलिटी वाला, हिंदू न्यूज़पेपर में आ रखा था। और भी जो नई नई चीज़ें थी, जो डिजिटल वाला था, जैसे वो आपका डिजी लॉकर ये सब, तो वो भी आपका न्यूज़पेपर में था। तो ऐसे आठ दस क्वेश्चन न्यूज़पेपर मिल जाते हैं। उसके बाद आपके आराम से आठ दस क्वेश्चन तो मंथली मैगजीन में कवर हो जाएंगे। तो ठीक है यार, अगर तीस में से आप पंद्रह या बीस भी करते हो तो क्या दिक्कत है। कोई आपने सारे के सारे क्वेश्चंस करने का ठेका थोड़ी ले रखा है भाई, आपको कट ऑफ क्लियर करनी है ना। कट ऑफ कितनी जा रही है ऑन एंड अराउंड, मान लो, मान लेते हैं एक एवरेज ले लेते हैं 45 के करीब, 45 क्वेश्चंस के करीब, यानी 90 नंबर के करीब कट ऑफ जा रही है। पिछले दो साल का एवरेज लगा लो 90, तो भाई 50% तो करने हैं। मान लीजिए कि आपको पच, लगभग 50 क्वेश्चन 100 में से करने हैं ना मोटा मोटा, तो ज़रूरी थोड़ी कि आपको सारे करने हैं। अगर 30 में से आपके 20 भी सही होते हैं तो दैट्स फाइन, इतना टेंशन नहीं लेना है। तो कहने का मतलब ये है कि अपनी पढ़ाई को बैलेंस लेके करना है ना। इकोनॉमी देखो, इकोनॉ देखो इंपॉर्टेंट सब्जेक्ट्स तो हमें पता है, पॉलिटी है, इकोनॉमी है, हिस्ट्री में मॉडर्न है और एनवायरनमेंट है। बट द थिंग इज़ कि we can not neglect geography, spike कर गया है, we can not neglect ancient और मेडिवल। मैं ये नहीं कहता कि उसको उतना डीप में पढ़ो जितना इकोनॉमी को पढ़ना है, लेकिन उसमें जो कोर चीज़ें हैं जो बार बार यूपीएससी में आठ दस साल में आ रखी हैं उनको पढ़ लो ना, फिर सबसे बेस्ट है। तो वो तो मैं मैं वो सेपरेट लिस्ट क्रिएट करूंगा, बट I want कि आप भी अपनी तरफ से एफर्ट्स करो, है ना।
जो चीज़ मैं बताऊंगा वो तो करनी करनी है, लेकिन मैं चाहता हूँ कि आप लोग भी अपना दिमाग लगाओ। ये ऐसा, ऐसा एग्जाम है जहाँ पर कि स्पून फीडिंग से काम नहीं चलेगा कि मैंने आपको बोला ऐसे करना है, आप एग्जैक्ट वैसे कर रहे हो, मैंने बोला नहीं ये नहीं पढ़ना है, आप वो नहीं पढ़ रहे हो। आपको अपना भी थोड़ा इन्वेंशन करना पड़ेगा ना, आपको भी अपनी स्किल को डेवलप करना पड़ेगा। I will guide you but at the end you have to walk in that path, right. तो उस चीज़ का आप ध्यान रखना। और I think जो भी चीज़ मैं कह रहा हूँ, अगर मैं करंटली करंट बेसिस पे भी बोलूँ, जैसे हमारे वीकली टारगेट्स होते हैं जिसमें कि लेक्चर्स भी होते हैं, नोट्स भी होते हैं, फिर मैं आप लोगों से क्वेश्चन भी पूछता हूँ और टेस्ट भी होता है। फिर हम पी वाई क्यू का एक सेशन कर रहे हैं, मैंने बोला घर जाके आपको करना है, जो मैं कराता हूँ वो तो अच्छे से करना ही करना है, साथ में आपको और भी उसी ईयर के क्वेश्चन करने हैं। I don't know आप में से कितने करते हैं। टू मिनट्स के टॉपिक जो मैं देता हूँ आपको वो सारे इंपॉर्टेंट टॉपिक्स होते हैं। जितने भी टॉपिक्स मैंने आपको अभी पिछले चार हफ्ते में दिए थे, लिख के ले लो, उन्हीं चार टॉपिक्स में से आधे क्वेश्चन आपको प्रीलिम्स में दिखे होंगे, उन्हीं टॉपिक्स में से आधे क्वेश्चन आपको मेंस में दिखेंगे इस बार भी, तो वो आपके पास प्रूफ रहेगा, ठीक है ना। टू मिनट्स के जो मैंने टॉपिक्स दिए थे, जो आपने प्रिपेयर करके लाना है वो तो करने ही करना है, साथ में जो रिमेनिंग टॉपिक्स है वो भी पढ़ने हैं। But if you will not follow these things then how will you progress, ठीक है ना। तो I hope ये पेपर देखने के बाद थोड़ा आइडिया लग गया होगा। एंड जब मैंने पॉलिटी का देखा तो I was very happy, क्योंकि जो टॉपिक्स मैंने आप लोगों के साथ डिस्कस किए थे एंड ट्रस्ट मी सारे वो टॉपिक्स एग्जाम में आ रखे थे। बट ऑब्वियसली अभी तो हम पी वाई क्यू के बेसिस पे सॉल्व कर रहे हैं ना, अभी जब हम और चीज़ों को करेंगे तब और चीज़ें क्लियर होंगी। और बात आती है कि अभी मैं पूरा जो ट्वेंटी ट्वेंटी थ्री टू का पेपर है उसको मैं अभी पूरा सॉल्व नहीं कराऊंगा। क्यों नहीं कर सॉल्व कराऊंगा? क्योंकि it will create unnecessary load and burden. देखिए अभी आप लोग बिगनर्स हो एंड मैं अगर आपको अभी वो सारी चीज़ें समझाऊंगा पढ़ाऊंगा, एक तो आ, समझ में तो आ जाएगा but it won't be that helpful. आपने पेपर देखा, समझ लिया, एनालिसिस मैंने कर दिया, कैसा पेपर आया था, क्या चीज़ें ध्यान में रखनी है आगे वक्त, वो सब मैं बताऊंगा। लेकिन जब हमारा थोड़ा थोड़ा पोर्शन कंप्लीट हो जाएगा, जब आप लोग उस स्टेज पे पहुंच जाओगे जहां पे आप चीज़ों को समझ लो, कनेक्ट कर सको, तब मैं ट्वेंटी ट्वेंटी टू का पेपर सॉल्व करूंगा, because then you will be able to know it much better. तो हैव पेशेंस, आप बिल्कुल चिंता मत करो उसकी, ठीक है। एंड उसके बाद आता है ईजी क्वेश्चंस। ये ईजी क्वेश्चंस हैं, आप इनको देख लेना। ये सेट ए है जो मैंने ग्रुप में डाला था, वो सेट ए पेपर है। अगर आपके पास कोई दूसरा सेट है तो भाई देख लो, कंफ्यूज मत होना। ग्रुप में मैंने जो डाला है मेन ग्रुप में, तो सेट ए पेपर डाला है, तो ये सारे क्वेश्चंस हैं। टोटल these are twenty five questions, ठीक है ना। टोटल ये 25 क्वेश्चन है जो भाई इजी है। इजी है का मतलब कि थोड़ा भी दिमाग लगाओगे, थोड़ा भी ओपन माइंडेड लॉजिकल गेसिंग करोगे, एलिमिनेशन मेथड के लिए भी चार पांच क्वेश्चन है जो लगते हैं इसमें, तो yes you can solve these questions. पच्चीस क्वेश्चन मतलब कि पचास मार्क्स, पचास मार्क्स बहुत होता है एक बिगिनर के लिए, या फिर कोई जो थोड़ा बहुत पढ़ रहा है, है ना, तो वो चीज़ होती है, आपको ये चीज़ ध्यान में रखनी है।
ये सारे क्वेश्चंस हैं, इनको देखो, नोट डाउन करो और इन क्वेश्चंस को गो थ्रू करो एक बार और फिर देखो क्या ये टफ है आसान है। अभी जैसे अभी I can not recall but इसमें से ज़्यादातर जो क्वेश्चंस हैं चार पांच में एलिमिनेशन मेथड लग रहा है। ये तो मैं जब आगे सॉल्यूशन डिटेल में कराऊंगा तो ऑब्वियसली वहाँ पे हम डिस्कस करेंगे, बट अभी आप इनको गो थ्रू कर सकते हो कि ये थोड़े से आसान क्वेश्चंस हैं, ठीक है ना। अब लास्ट में बात आता है की पॉइंट सी सेट का। मैं बोलता हूँ, देखो सी सेट का मैंने पहले ही बोला था, सी सेट जैसे पिछले साल आया था वैसे ही साल आया था, थोड़े क्वेश्चन क्वांट में टफ आ गए थे एंड कभी कम आ जाते हैं, तो I don't think so that is going to hurt much. तो इस साल का पेपर आप क्या कर सकते हो, मैं कहता हूँ अगर आपने इस साल का सी सेट का पेपर नहीं सॉल्व किया है तो आप पहले सी सेट की दो तीन महीने अच्छे से प्रैक्टिस कर लो, जो मैंने आपको बुक लिस्ट और रिसोर्सेज बताए थे उनको पढ़ के उसके बाद सी सेट का पेपर लगा लो। And if you are scoring more than seventy no need to worry, हफ्ते में एक दो घंटा भी पेपर लगाओगे या महीने में दो पेपर भी लगाओगे सी सेट के, बहुत है, अननेसेसरी टाइम वेस्ट नहीं करना है। Now I would like to tell you some important points. Total I have written, मैंने देखो इस पेपर के बाद मैंने uh, कम से कम, हाँ देखो मैंने इस पेपर के बाद सेवन कुछ पॉइंट्स हैं जो मैंने खुद सोचे, फिगर आउट किए कि किन सेवन पॉइंट्स को हमको ध्यान में रखना है और अब अपनी आगे की प्रिपरेशन करनी है, ठीक है ना। तो ये सेवन पॉइंट्स बहुत दिखना है। ये पूरा जो हमने डिस्कशन किया है, जो कल का पेपर आया था उसका जो एनालिसिस है, जो भी सार है, वो बेसिकली ये सेवन पॉइंट्स है। देखो पहला पॉइंट है focus more on current based static topics, ठीक है ना। Focus more on, ये तो मैंने देखो पहले भी बोला था, देखो ये चीज़ तो देखो मैंने पहले भी बोली थी, इसका मतलब क्या है समझ गए होंगे। focus करना है हमें उन टॉपिक्स पे ज़्यादा जो करंट बेस्ड है। देखो यूपीएससी क्या करता है, अगर मान लीजिए अभी जैसे हाँ अटॉर्नी जनरल भी आया था ना, यूपीएससी क्या करता है, जैसे कि मान लीजिए अभी इलेक्शन कमीशन को इशू चल रहा है, तो यूपीएससी उसमें करंट अफेयर भी पूछ सकता है, लेकिन यूपीएससी उसमें स्टैटिक चीज़ें भी पूछ सकता है कि भैया क्या ये प्रोविजंस हमारे कॉन्स्टिट्यूशन में हैं कि नहीं है, आ, कौन सा आर्टिकल है या फिर कौन सा ऐसा एक्ट है, आ, कहाँ से ड्राइव करते हैं अपने पावर्स को, कुछ भी। कहने का मतलब ये है जो भी टॉपिक करंट अफेयर में आ रहा है, जो भी टॉपिक न्यूज़पेपर में आ रहा है, उसको जो करंट अफेयर आ रहा है, करंट अफेयर, उसका स्टैटिक भी हमें ध्यान से पढ़ना है। इसलिए मैं बोलता हूँ मंथली मैगजीन पढ़नी चाहिए। आप से बोलते हो ना मंथली मैगजीन छोड़ दें क्या, मंथली मैगजीन पढ़ने का ये फ़ायदा होता है कि जो कोचिंग वाले होते हैं, जो भी करंट अफेयर में टॉपिक आ रखा है तो उसका बैकग्राउंड देते हैं। उनको पता है कि कोई न्यूज़ अगर करंट अफेयर में है तो उससे रिलेटेड स्टैटिक चीज़ें यूपीएससी पूछ सकता है और उसी से रिलेटेड चीज़ें ही पूछता है। अभी हिस्ट्री में इतने सारे क्वेश्चन थे जहाँ पे हमारे पीएम ने विजिट करी थी, तो यूपीएससी ने उनसे रिलेटेड स्टैटिक क्वेश्चन पूछे हैं। समझ रहे हैं आप मेरे कहने का मतलब? कहने का मतलब बस यही है कि इट्स नॉट कि जो हमारी बुक में हमने लक्ष्मीकांत पढ़ ली बिना सोचे समझे, अभी पढ़ना तो सारा है, लेकिन हमको उन टॉपिक्स पे you know उन पॉइंट्स पे ज़्यादा focus करना है जो करंट में, उनका स्टैटिक चीज़ हमें बहुत ध्यान से पढ़ना है। प्लीज़ इस चीज़ को ध्यान में रखना। दूसरा होता है conceptual clarity is a must. देखो मैं हमेशा बोलता हूँ, इस बार भी एनसीईआरटी से आठ दस क्वेश्चन आए थे, ठीक है ना, हिस्ट्री के थे, जैसे ओल्ड एनसीईआरटी में मिल जाएंगे आपको अगर आपने पढ़े होंगे, ठीक है ना। Conceptual clarity is a must. इस बार का क्वेश्चन आप, आ, पेपर आपके सामने है, मैंने पहले ही बोला था ये वो एग्जाम नहीं जहाँ पे रट्टा मारना है, रट्टा मार लिया ये वो नहीं है, कुछ नहीं, यहाँ पे चीज़ों को समझना है। अब क्वेश्चन तो ऐसे आ रहे हैं, एप्लीकेशन बेस्ड आ रहे हैं। अगर आपका कोई कंसेप्ट क्लियर है और उसको दो तीन चीज़ों से लिंक कर दिया, उसके इफेक्ट्स क्या हैं, ठीक है ना, उसके पॉजिटिव्स क्या हैं, उससे क्या असर हो सकता है, ऐसे तरह के क्वेश्चन आ रहे हैं, एप्लीकेशन बेस्ड आ रहे हैं। तो अगर आपकी क्लैरिटी एकदम क्लियर है ना इन इन अ पर्टिकुलर कंसेप्ट, तो आपको दिक्कत नहीं आएगी आंसर सॉल्व करने में। रटा है चीज़ें तो नहीं कर पाओगे सॉल्व। तो जैसे we will stick to our plan only कि जो हमारा कंसेप्चुअल क्लैरिटी वाला focus है तो वो कर लो, और NCERTs प्लीज़ कर लो अच्छे से अभी भी, ठीक है ना। तीसरा पॉइंट है रिविजन इसकी, ऑब्वियसली ये तो आप सबको पता है ही, ठीक है। देखो एट द एंड वही है कि हमें लिमिटेड ही चीज़ें पढ़नी है, ऐसा नहीं है कि इस बार पेपर टफ आ गया है तो अब हम और दुगना पढ़ेंगे, नहीं, उससे कुछ नहीं होता। कट ऑफ तो उतनी ही है ना भाई, तीस चालीस क्वेश्चन हर साल एग्जाम में टफ आते हैं, हमको तो 45, 50, 55 क्वेश्चन सही करने हैं, that's it. Total attempt 70 मारोगे, उसमें 55, 60 भी सही होते हैं तो ठीक तो है, कट ऑफ क्लियर हो रही है ना। We don't we need not to score 150, 140, कोई फ़ायदा नहीं उसका, हमें कट ऑफ क्लियर करनी है। तो यस, हमें लिमिटेड पढ़ना है, अच्छे से पढ़ना है and time to time revise करना है, बिकॉज बहुत सी ऐसी चीज़ें आपने देखी होंगी जो हम भूल जाते हैं और वो अक्सर एग्जाम में आ जाता है, ठीक है ना। फोर्थ पॉइंट जो मेरे को सही लगा वो यही था कि again last five years last five years के पी वाई क्यू होल्ड इंपॉर्टेंस, ठीक है ना।
अब ऐसा नहीं है कि यार पिछले साल ऐसा था, इस साल ऐसा आ गया, नहीं, अभी भी पाँच साल के पेपर हमारे बहुत इंपॉर्टेंट हैं। इससे हमें ये चीज़ सीखनी है कि भैया UPSC is a very dynamic paper, ठीक है ना, बहुत अनप्रिडिक्टेबल है और यूपीएससी कभी भी प्रिडिक्टेबल नहीं बनना चाहेगा। जैसे कि पॉलिटी इकोनॉमिक्स के पहले चालीस क्वेश्चन आए थे, फिर पैंतीस आए थे, सबको लगा भाई इसी में से क्वेश्चन आएंगे। इस बार तीसरी क्वेश्चन पॉलिटी में सिर्फ दस क्वेश्चन आए, जहाँ एक टाइम पे पंद्रह बीस पच्चीस क्वेश्चन आते थे पॉलिटी के। अब दूसरी बात यह है कि but that is not mean कि अब आप पॉलिटी नहीं पढ़ोगे, यही तो यूपीएससी का ट्रिक है। इस साल यूपीएससी यूपीएससी क्या करता है, यूपीएससी की स्टाइल क्या होती है, मान लीजिए अभी जैसे ज्योग्राफी था, कभी सात क्वेश्चन आए थे, फिर दस क्वेश्चन आए थे, फिर आठ क्वेश्चन आए थे, सबने ज्योग्राफी पढ़ना छोड़ दिया था। इस बार क्या झटका मिल गया ना सबको, पंद्रह क्वेश्चन आ गए ना ज्योग्राफी से। किसी भी सब्जेक्ट के साथ कर सकता है यूपीएससी, यही खासियत है यूपीएससी की। भाई सिलेबस आपके सामने दे रखा है ना, history, geography, polity, economy, environment, science and tech और करंट अफेयर आपको पढ़ना है ना। अब यूपीएससी की चॉइस है, वो सौ के सौ करंट अफेयर डाल दे, you can not challenge that. Syllabus आपके सामने, जो मर्जी पूछे, तो क्यों कोई चीज़ छोड़ते हो? If you want to be on a safer side, you have to read each and everything. Yes, कुछ जो इंपॉर्टेंट टॉपिक्स हैं, सब्जेक्ट्स हैं, पॉलिटी, इकोनॉमी, एनवायरनमेंट, इनको ज़्यादा focus करना है, but that does not mean कि जो छोटे टॉपिक्स हैं जहाँ से क्वेश्चन नहीं आए हैं या जहाँ से यूपीएससी ने नहीं पूछा हम उसको इग्नोर कर दें। That you can not do and you can not afford also. तो सारा तो पढ़ना ही है, साफ सीधी सी बात है, ठीक है ना। There is no shortcut to hard work. Fifth point is again जो मैंने अभी कवर कर ही दिया है कि यूपीएससी, ठीक है ना, UPSC is unpredictable. UPSC unpredictable है तो कोई भी ऐसा नहीं है कि चीज़ छोड़ दूँ नहीं छोड़ूँ। इसलिए मैं कहता हूँ करंट अफेयर के लिए हम लिमिटेड पढ़ेंगे, ज़्यादा पढ़ेंगे कोई फ़ायदा नहीं है, आएंगे पच्चीस तीस क्वेश्चन, पंद्रह टफ क्वेश्चन टफ होंगे, करने हमने पंद्रह ही क्वेश्चन है, ज़्यादा पढ़ के कोई फ़ायदा नहीं है। कम पढ़ेंगे तो अगेन वो ये ऐसा भी नहीं है कि आठ दस क्वेश्चन आ रहे हैं, बीस पच्चीस के करीब तो आएंगे ही आएंगे। तो हम इतना पढ़ेंगे कि जो इंपॉर्टेंट है, जो कॉमन है, एटलीस्ट हम उसे तो गलत ना करें, जो बाकी जनता कर रही है हम उसे तो गलत ना करें, ठीक है ना। Six point, raise awareness and be practical, ठीक है ना। अब इसका क्या मतलब है, थोड़ा नया कंसेप्ट है। Raise awareness and be practical. देखो आपके सराउंडिंग में क्या क्या चीज़ें होती है, कोई भी नई चीज़ है, अभी जैसे कोविड से रिलेटेड चीज़ आई थी, वो जो डिजिटल वाला आया था, ओपन सोर्स वाला आया था, तो वो अवेयरनेस टाइप की चीज़ थी। जो थोड़ा सा जो आपकी शॉर्ट वेवलेंथ वाला था रेडिएशंस, तो वो भी काइंड ऑफ अवेयरनेस वाली चीज़ें हैं। तो कहने का था यूपीएससी, अब जैसे वो प्रोबायोटिक वाला आया था, अब जैसे कि याकुल्ट से आप उस उस क्वेश्चन को सॉल्व कर सकते थे। तो कहने का मतलब है कि बहुत सी चीज़ें हम डे टू डे लाइफ में करते हैं, जो हमारे आसपास टेक्नोलॉजी है, जो हमारे एरिया में जो सोसाइटल चीज़ें होती हैं, जो जोग्राफी जोग्राफिकल जो पर्सपेक्टिव है। तो कहने का मतलब है कि वी शुड बी अवेयर कि हमारे आसपास क्या चीज़ें हो रही हैं, हम कौन सी चीज़ ला रहे हैं। अब जैसे कि एक एग्जांपल देता हूँ, दो साल पहले जो हमारा आधार कार्ड है, तो अगर आपको याद होगा कि आपके आधार, जो आधार कार्ड है ना, उसमें लिखा रहता है मेरी आधार मेरी पहचान, ठीक है ना। लेकिन एक वो आता था ना, बड़ा वाला आधार कार्ड आता था ना वो पेपर का, उसमें लिखा रहता था कि this Aadhaar can not be used as a proof to citizenship, ठीक है ना। आपकी जो सिटीजनशिप वाली प्रूफ की आइडेंटिटी है वो it can not be proved as that. और ये स्टेटमेंट आ रखी थी यूपीएससी में, can this be used as proof to your citizenship, तो आंसर था नहीं। तो यही मैं कह रहा हूँ कि थोड़ा अवेयरनेस आपको इंक्रीज करनी पड़ेगी, ठीक है ना। And the last point is stick to your plan, do not change your strategy, ठीक है ना। इसको नेक्स्ट स्लाइड में करता हूँ, जो कि मोस्ट इंपॉर्टेंट है। अभी भी जो सोच के मैंने ये बैच स्टार्ट किया था, जो मेरी मेंटेलिटी थी सेम है, it won't change. I won't change my mentality, I won't change my plan just because of this paper, क्योंकि ये एक्सपेक्टेड था, ये एक्सपेक्टेड ही था। इसमें मेरे को ऐसा नहीं लगा कि अरे यार ये तो गड़बड़ होगी, ऐसा पेपर आ गया, ओहो मैंने सोचा कुछ था, बिल्कुल नहीं। मैंने क्या कहा, यूपीएससी अनप्रेडिक्टेबल है भैया। मैं टाइम टू टाइम कहता रहा कि ज्योग्राफी कभी भी स्पाइक कर सकता है, किया इस बार spike. Again I am saying कि अगले साल भी ज्योग्राफी स्पाइक कर सकता है, अगले साल हो सकता है पांच क्वेश्चन है। We can not take risk, हमारे पास एक साल है, तो we should study each and everything. तो that is the main thing, stick to your plan, do not change your strategy. नहीं अच्छा ठीक है, तो this is the end. Stick to your plan and do not change your strategy. हमको अपनी स्ट्रेटजी नहीं चेंज करेगी, सेम स्ट्रेटजी रहेगी। हम NCERTs अच्छे से पढ़ेंगे। After completing our core basics we will Jump to phase three, जहाँ पर हम अपनी लिमिटेड रिसोर्सेज पढ़ेंगे, कंसेप्चुअल चीज़ें पढ़ेंगे, प्रैक्टिस करेंगे, time to time answer writing mocks, वो सब चीज़ें करेंगे, डिस्कशन करेंगे। एंड नेक्स्ट ईयर जो हमने पढ़ा है उसको टाइम टू टाइम रिवाइज करेंगे, ज़्यादा नहीं पढ़ेंगे, जो काम का है सिर्फ वही पढ़ेंगे, उसी पे स्टिक करेंगे and that is it. We are not going to change our plan, क्योंकि इस साल ऐसा पेपर नहीं था कि आ, बिल्कुल ऐसा लगे कि क्या कैसा आ गया, नहीं था। मैंने कहा ना जो 25 क्वेश्चन मैंने लिखे हैं ना, 25 क्वेश्चन ये वो उन उन लोगों के लिए 25 क्वेश्चन जिन्होंने थोड़ा बहुत पढ़ा है। तो यार अगर थोड़ा बहुत पढ़ के भी अगर आप 25 क्वेश्चन सही कर पाते हो, नहीं 50 नंबर अगर आपके थोड़े बहुत पढ़े आते हैं, तो खुद सोचो यार, खुद सोचो 12 महीने, मतलब 12 महीने इज़ लाइक, आप आप इस चीज़ को सोचो, can you even imagine this thing, this is something which is quite unique. 12 महीने हैं <clears throat> आपके पास हैं ऑब्वियसली 30 डेज, तो कितना हो गया, अभी भी आपके पास 360 डेज है, ठीक है ना। हर दिन में अगर आप 8 घंटे भी पढ़ते हो, ठीक है ना, 8 घंटे बोलता हूँ, 8 घंटे कोई बड़ी बात नहीं। अब ये मत बोलना 8 घंटे नहीं पढ़ सकता मैं, भैया आईएएस ऑफिसर बनना है, you want to be the district magistrate, you want to have the prestigious job, you want to have the powerful job, you want to have the authority. उसके लिए अगर इतना भी नहीं कर सकते तो यू आस्क योरसेल्फ कि whether you deserve this thing और नॉट, ठीक है ना। 0 8 6 48, ठीक है ना, 8 ठीक है, सॉरी 8 6 48 हो गया, ठीक है, यहाँ पे आ गया 0 8 24 एंड 28। तो यार if you have 2880 hours, इतना घंटा कोई पढ़ेगा ना, वो मतलब that person will be unbeatable. इतना आपको पढ़ना है, डेली बेस पे पढ़ना है। मैं एक एक चीज़ दिखाता हूँ आपको, द पावर ऑफ कंसिस्टेंसी, ठीक है ना। अभी आपको मैं पावर ऑफ कंसिस्टेंसी दिखाता हूँ। I am not saying कि हर कोई 8 घंटे पढ़े, because I know working professional है, they can not study for 8 hours, but मैं कहता हूँ कि चलो ज़्यादा नहीं, 4 घंटे मिनिमम, 4 घंटे आ, कोई आप में से पढ़ता है, ठीक है ना। मान लीजिए कि अभी आपके पास 360 डेज हैं एंड सपोज 4 आवर्स, एक 4 आवर्स तो देखो, चाहे आप वर्किंग हो, नॉन वर्किंग हो, चाहे कोई भी हो, इतना तो मिनिमम पढ़ना ही चाहिए डेली का। यार ये तो सेकंड क्लास का बच्चा पढ़ता है और आप अगर इतना भी नहीं पढ़ सकते हो तो फिर मैं क्या ही बोलूँ, है ना। 6 4 जा 24, ठीक है ना, एंड 4 3 जा 12 14, ठीक है ना। तो अगर कोई 4 घंटे पढ़ता है सोचो, तो वो कितने घंटे पढ़ रहा है, 1440 आवर्स। अब सोचो कोई एक साल की बात है, दोगुनी मेहनत कर रहा था जो हमने कैलकुलेट किया था, तो वो कितना पढ़ रहा था, 2880, ठीक है ना। अब सोचो कितना डिफरेंस है। लेकिन आप में से बहुत से ऐसे बच्चे हैं जो 2 या 3 घंटे पढ़ रहे हैं, कभी 2 घंटे पढ़ रहे हैं, कभी 3 पढ़ रहे हैं, कभी पढ़ ही नहीं रहे। अब सोचो आप लोग इस कैटेगरी में आ गए हो, 360 इंटू 2 आवर्स, आप पढ़ रहे हो इतना, 0 2 3 7, बताओ यार। बहुत से ऐसे बच्चे हैं अभी भी जो इतना पढ़ रहे हैं, इतना, अब मुझे एक बात बताओ, जो एस्पिरेंट इतनी मेहनत कर रहा है ना, आपसे चार गुना ज़्यादा कर रहा है, तो जाहिर सी बात है ना सिलेक्शन आपका होगा कि इस बंदे का होगा? आप हो यहाँ पर जो पूरे साल भर में इतने घंटे पढ़ रहा है, तो इस बंदे का सिलेक्शन होगा कि आपका? आंसर आपको पता है। So that is the main thing about consistency, that is the power of consistency, ठीक है ना। तो प्लीज़ अभी भी थोड़ा मौका है, वक्त अच्छा खासा है, uh, जितना मैं बोलता हूँ एटलीस्ट उतना भी कर लोगे ना तो I can say you will have a very very much good chances of clear this clearing this exam. क्योंकि देखो इतना तो एक्सपीरियंस है और जो चीज़ मैंने देखी है, जो समझी है, और I think अभी आपने देख लिया कि अभी हमने एक महीने में जो वो पी वाई क्यू हम डिस्कस कर रहे थे, बहुत सी, कम से कम ज़्यादा नहीं पाँच क्वेश्चन, कम से कम पाँच क्वेश्चन तो सीधे यूपीएससी में आए थे। बैंक बोर्ड ब्यूरो वाला आया था, नो कॉन्फिडेंस वाला आया था, आ, उसके बाद वो fifteen percent council of ministers वाला आया था, ठीक है ना। और उसके बाद I think आपका ये बिल वाला आया था, बिल वाला आया था, प्रायर रिकमेंडेशन चाहिए प्रेसिडेंट की नहीं, कितनी बार डिस्कस किया भाई मनी बिल के लिए चाहिए होता है। पांच क्वेश्चन तो ऐसे ही है यार बड़े आसानी से, तो साल भर में पच्चीस तीस ऐसे ही आ जाएंगे और तीस चालीस आपकी मेहनत, एग्जाम ऐसे क्लियर हो जाएगा। This is not a joke, ठीक है ना। So I think I have cleared in detail काफ़ी अच्छे से। तो now it's all up to you guys and I hope ये एनालिसिस आपको पसंद आया होगा। पेपर का मैं डिटेल में लाऊंगा जब हम थोड़ा नॉलेज गेन कर लेंगे, बिकॉज अभी तो चीज़ें आपको उतने समझ में नहीं है कि मेन था कि पेपर कैसा आया था एंड दैट इज़ इट, ठीक है ना। तो ऑल द वेरी बेस्ट.